नागरिकता कानून में किए गए संशोधन के खिलाफ चल रहे हिंसक विरोध प्रदर्शनों को लेकर गृह मंत्री अमित शाह ने राज्य प्रशासन को सख्त कार्रवाई करने को कहा है। गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एक advisory जारी की है। इसमें कहा गया है कि हिंसक विरोध प्रदर्शनों के दौरान देश के कई इलाकों में सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाई जा रही है, इसलिए राज्य और केंद्र शासित प्रदेश इस हिंसक प्रदर्शनों के खिलाफ उचित कदम उठाए ताकि सार्वजनिक संपत्ति और लोगों के जान माल की सुरक्षा सुनिश्चित हो। गृह मंत्रालय ने यह भी कहा है कि हिंसा के लिए जिम्मेदार लोगों की पहचान करें और उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। यही नहीं, गृह मंत्रालय ने राज्यों से कहा है कि इस कानून के बारे में फैलाए जा रहे अफवाहों पर नियंत्रण बनाएं और हिंसा की फर्जी खबरों को रोकने के लिए कार्रवाई करें। ध्यान रहे कि नागरिक संशोधन कानून को लेकर पिछले कुछ दिनों से देश भर में प्रदर्शन हो रहे हैं। इस प्रदर्शन के दौरान सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। कई जगहों पर बसों में आग लगा दी गई है। हिंसक विरोध प्रदर्शन के कारण लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इस तरह के विरोध प्रदर्शनों के खिलाफ सख्त कदम उठाने के लिए गृह मंत्री अमित शाह ने राज्यों को निर्देश दिए हैं, क्योंकि पुलिस प्रशासन को निर्देश देने की जिम्मेदारी राज्य सरकार की होती है, लेकिन गैर BJP शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री जिस तरह से इस कानून के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, उससे प्रदर्शनकारियों का हौसला बढ़ गया है। पश्चिम Bengal की मुख्यमंत्री Mamta Banrjee इस कानून के खिलाफ सड़क पर उतर उतर गई हैं। इससे दूसरे प्रदर्शनकारियों के भीतर डर खत्म हो गया है और इसके कारण हिंसा की घटनाएं बढ़ गई है। इसलिए गृह मंत्री अमित शाह ने राज्यों को सख्त हिदायत दी है ताकि हिंसक प्रदर्शनों पर रोक लगाई जा सके और हिंसा में शामिल लोगों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो सके। Bureau report, news of India.